नमस्कार, VKBNews के सुबह के प्राइम टाइम में आपका स्वागत है। अब रुक करते हैं आज के हेडलाइंस पर।
नागपुर के ST बस स्टैंड पर छाया सन्नाटा, हड़ताल से यात्रियों के बुरे हाल, प्राइवेट बसों की मनमानी बढ़ी, वसूल रहे दुगना तिगुना भाड़ा। धरमपेट के नाले में नजर आया मगर, देखने वालों की लगी भीड़, वन विभाग की टीम ने दिन भर खोजा पर नहीं दिखाई दिया मगर। और फेसबुक पर फर्जी अकाउंट बनाकर पूर्व प्रेमिका की अश्लील फोटो की अपलोड, हुडकेश्वर थाने में दुष्कर्म की आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज।
और अब खबरें विस्तार से।
एसटी महामंडल का राज्य सरकार में विलय करने की मांग को लेकर कर्मचारियों की जारी हड़ताल की वजह से सोमवार को गणेशपेठ स्थित ST बस स्टैंड पर सन्नाटा पसरा रहा। दिन भर एसटी बसों के पहिए थमे रहे, यात्रियों ने बस स्टैंड की ओर रुख भी नहीं किया। सिटी के चारों डिपो सहित उमरेड, रामटेक, काटोल और सावनेर के भी डिपो बंद रहे। लालपरी के बंद होने से यात्रियों को दिक्कतों का सामना करना पड़ा। इसी बीच प्राइवेट बसों में खचाखच भीड़ रही। दिवाली की छुट्टी के बाद से लौटने वालों को अधिक किराया देकर यात्रा करना पड़ा। सोमवार को राज्य सरकार ने एसटी के शासकीय विलय के संबंध में एक समिति गठित करने संबंधी अध्यादेश जारी किया, लेकिन कर्मचारियों ने इसे मान्य करने से इनकार कर दिया। उम्मीद थी कि शाम तक हड़ताल खत्म हो जाएगी, लेकिन ठोस आश्वासन नहीं मिलने के बाद हड़ताल जारी रखने का निर्णय लिया गया। जिले में एसटी महामंडल के कुल आठ डिपो हैं। इनमें सिटी में चार और उमरेड, रामटेक, काटोल और सावनेर में एक एक डिपो है। सोमवार को सभी डिपो बंद रहे। सड़कों पर लाल परी के गायब हो जाने से यात्रियों की मुश्किलें बढ़ गई। नौकरी पेशा से लेकर नियमित रूप से बस में सवार करने वालों को काफी परेशानी भी उठानी पड़ी। एसटी की हालत होने से प्राइवेट बस चालक जमकर चांदी काट रहे हैं। लोगों की मजबूरी का फायदा उठाते हुए किराए में बढ़ोतरी कर दी गई है। स्थिति ये है कि दिवाली मनाने के लिए बाहर जाने वालों को लौटने के लिए दोगुना किराया देना पड़ा। वहीं बस में बैठने तक की जगह नहीं मिली। यात्रियों का कहना है कि एसटी महामंडल दुर्गम भागों तक पहुंचती है। खेती किसानों से लेकर नौकरी पेशा भी इसका इस्तेमाल करते हैं। इस हालात में सरकार को जल्द से जल्द समाधान खोजना चाहिए। बसें बंद रहने से लोग अपना कार्य नहीं कर पा रहे हैं। पिछले दिनों सिविल लाइंस में घुस आए तेंदुए की वजह से कई दिनों तक दहशत का माहौल बना रहा। अब मगर ने दहशत मचा रखी है। सिविल लाइन स्थित पत्रकार सहनिवास से लगे नाले में मगर को देखे जाने से वन विभाग की टीम सक्रिय हो गई है।
परिसर के नागरिकों ने बताया कि करीब पंद्रह दिन पहले भी नाले में मगर को देखा गया था। दोपहर के वक्त पानी से बाहर निकलकर उसकी हलचल को कुछ लोगों ने अपने कैमरे में भी कैद किया था। यह वीडियो वायरल भी हुआ था, लेकिन वन विभाग द्वारा इसकी पुष्टि नहीं की जा रही थी। इसी बीच सोमवार को एक बार फिर नाले में मगर को देखा गया। पानी की ऊपरी सतह पर इसकी हलचल देखी गई। वन विभाग ने भी इसकी पुष्टि की। मगर देखे जाने की खबर के बाद कई लोग कैनाल रोड के नाले पर दिखाई दिए। मगर देखने को लेकर लोगों में उत्सुकता भी है। वहीं परिसर के नागरिकों में दहशत का माहौल भी है। हालांकि सिविल लाइंस और धर्मपेट में नाले की दीवारें ऊंची हैं, लेकिन कृषि महाविद्यालय परिसर में कई जगह नाला खुले में बहता है। जानकारों का मानना है कि पिछले दिनों हुई बारिश के बाद वेना नदी से जुड़े नाग नाले के रास्ते मगर सिटी में आया होगा। यह भी माना जा रहा है कि एक से अधिक मगर हो सकते हैं। हालांकि वन विभाग की टीम को अब तक मगर नहीं दिखाई दिया। मगर से लोगों को किसी भी तरह का खतरा नहीं है। कुछ दिनों बाद मगर नाले के रास्ते से अन्य नदी नालों में भी निकल सकता है। दुष्कर्म के मामले में जेल की हवा खाने के बाद एक व्यक्ति ने अपनी पूर्व प्रेमिका की अश्लील फोटो सोशल मीडिया पर अपलोड कर दी। एस्कॉर्ट सर्विस के नाम पर उसका मोबाइल नंबर भी डाल दिया। पीड़िता ने मामले की शिकायत पुलिस से की और आरोपी के खिलाफ एक और मामला दर्ज किया गया। आरोपी टेक ऑफ टावर हुडकेश्वर निवासी केदारनाथ मुरली प्रसाद पाठक बताया गया। पुलिस ने 28 वर्षीय पीड़िता की शिकायत पर मामला दर्ज किया है। पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार पीड़िता जनवरी 2020 में काम के सिलसिले में ग्रामीण आरटीओ कार्यालय गई थी। वहां उसकी पहचान केदारनाथ से हुई। दोनों ने एक दूसरे के नंबर लिए और बातचीत भी शुरू हो गई। दोस्ती को प्रेम संबंधों में बदलते देर नहीं लगी। केदारनाथ और पीड़िता लिव इन रिलेशनशिप में साथ रहने लगे। कुछ महीने बीतने के बाद दोनों के बीच विवाद शुरू हो गया। केदारनाथ ने उसका साथ छोड़ दिया। पीड़िता ने उसके खिलाफ हुडकेश्वर थाने में शिकायत की। पुलिस ने दुष्कर्म का मामला दर्ज कर केदारनाथ को गिरफ्तार कर लिया। इस वजह से केदारनाथ को कुछ महीने जेल में भी रहना पड़ा। इससे वह बौखला गया। जेल से छूटते ही उसने पीड़िता के नाम पर फेसबुक पर फर्जी अकाउंट बनाया। उसकी अश्लील फोटो अपलोड कर एस्कॉर्ट सर्विस उपलब्ध होने का मैसेज लिखा और नंबर भी डाल दिया। पीड़िता को मनचलों के फोन आने लगे, तब उसे फेक अकाउंट का पता चला। उसने मामले की शिकायत पुलिस से की। हुडकेश्वर पुलिस ने केदारनाथ के खिलाफ छेड़खानी और IT act के तहत मामला दर्ज कर जांच आरंभ कर दी है। कोरोना के बाद एक बार फिर से सिटी में विविध स्थानों पर अलग अलग दिनों के हिसाब से साप्ताहिक बाजार लग रहे हैं। इन बाजारों में ग्राहकों के साथ खुली लूट का खेल जमकर चलता है। कम तौल को लेकर ग्राहकों के दुकानदारों से आपसी झड़प भी होती है। विभाग की अनदेखी के चलते एक तरह से लोगों की जेबें काटी जा रही हैं। ग्राहकों को कम सामान देकर लूटा जा रहा है। इन पर जब तक कार्रवाई होती है तब तक के लिए सब ठीक होता है, लेकिन जैसे ही विभाग छूट देता है तो फिर से ग्राहकों को लूटने का खेल शुरू हो जाता है।
विभाग यदि दुकानदार के तराजू की जांच करेंगे तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। ग्राहक को ठगने के लिए दुकानदार द्वारा हर रोज कई नए तरीके अपनाए जाते हैं। बाजार में किराना दुकानदार से लेकर सब्जी फल विक्रेताओं द्वारा तराजू में बैलेंस बनाने के लिए भी उसके ऊपरी सिरे पर कांटे के आसपास छेड़छाड़ की जाती है। बाजार में आजकल इलेक्ट्रॉनिक कांटे का प्रचलन बढ़ गया है, लेकिन इनकी विश्वसनीयता भी सही नहीं। कई बार इलेक्ट्रॉनिक कांटे पर तोली गई वस्तु को ओरिजिनल कांटे बांटकर तोली जाने पर वजन कम आता है। वहीं आज भी कोल्ड ड्रिंक्स व चिल्ड वाटर बोतलों को अधिक कीमत वसूलने की शिकायतें भी आ रही हैं। कई ग्राहक समय बचाने के चक्कर में इसकी शिकायत कर नहीं पाते, जिसके चलते लूट वालों के हौसले बुलंद होते ही जाते हैं। जानकारी के अनुसार नियमानुसार नापतोल विभाग हर साल बांट और तराजू की जांच करता है। इस दौरान इनका सत्यापन किया जाता है और बांट के पीछे और तराजू पर मोहर लगाकर उसे मानक घोषित किया जाता है। लेकिन कई बार विभाग द्वारा समय पर जांच नहीं किए जाने से व्यापारी धड़ल्ले से इसका गलत उपयोग करते हैं। खासतौर पर सब्जी भाजी वाले हर किलो में 100 ग्राम से अधिक वजन मार लेते हैं। रंजिश के चलते तीन आरोपियों ने एक युवक के घर में घुसकर उसके साथ मारपीट की और घर का सामान तोड़ दिया। साथ ही बाइक में आग भी लगा दी। यह घटना वाठोड़ा थाना क्षेत्र में हुई। पुलिस ने जख्मी युवक मां भवानी नगर निवासी प्रीतम रमेश माहुरकर की शिकायत पर मामला दर्ज कर लिया। आरोपियों ने राजेश शंकर खुबालकर, राहुल राम रामटेके और राहुल सरोदे का समावेश है। पुलिस के अनुसार प्रीतम के खिलाफ नंदनवन थाने में मामले दर्ज हैं। वह आपराधिक प्रवृत्ति का है और दादागिरी के चलते कई लोगों के साथ उसकी दुश्मनी भी चल रही है। कुछ दिन पहले उसका आरोपियों के साथ विवाद भी हुआ था। वह अक्सर दादागिरी करता था। इस वजह से तीनों आरोपी भी बौखलाए हुए थे। रविवार की शाम साढ़े सात बजे के दौरान तीनों आरोपियों ने प्रीतम के घर पर हमला बोल दिया। प्रीतम को घेर कर उसकी जमकर धुनाई की। घर में टीवी, फ्रिज, सोफा और खिड़की भी तोड़ दी। इसके बाद भी आरोपियों का गुस्सा शांत नहीं हुआ। घर के सामने खड़ी प्रीतम की बाइक पर भी उसने आग लगा दी। बाइक जलकर खाक हो गई। घटना की जानकारी पुलिस को दी गई। वाठोड़ा पुलिस के पहुंचने से पहले आरोपी फरार हो गए। प्रीतम की शिकायत पर पुलिस ने विविध धाराओं के तहत मामला दर्ज कर तीनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया।
वक्त हो चला है एक ब्रेक का, मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए। जो देता है Flywheel Aviation Academy.
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, one degree, three job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree और diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
Break के बाद आपका स्वागत है।
हुडकेश्वर थाना क्षेत्र में दहेज लोभी ससुराल वालों ने बहू को इमारत के चौथे माले से ढकेल कर जान से मारने की कोशिश की थी। 11 महीने चले उपचार के बाद भी महिला की जान नहीं बच पाई। पुलिस ने पहले हत्या का प्रयास और दहेज प्रताड़ना का मामला दर्ज किया था। मृतक Sharda complex new Narsala road निवासी करिश्मा साकेत तामगाड़गे बताई गई। इस प्रकरण में पुलिस ने करिश्मा के पति साकेत भीमराव तामगाड़गे, ससुर भीमराव तामगाड़गे, सास ललिता, ननद प्राची राहुल वासनिक और नंदोई राहुल वासनिक के खिलाफ मामला दर्ज किया था। 5 वर्ष पहले रीति रिवाज के साथ करिश्मा और साकेत का विवाह हुआ था। साकेत सॉफ्टवेयर इंजीनियर है और पुणे में नौकरी करते हैं। अपनी क्षमता के अनुसार परिजनों ने धूमधाम से करिश्मा की शादी की थी। बावजूद इसके ससुराल वाले आए दिन करिश्मा को खरी खोटी सुनाते थे। दहेज में कुछ नहीं मिला कहकर उसे प्रताड़ित किया जाता था। साकेत अपनी नौकरी के चलते पुणे में ही रहते हैं, जबकि करिश्मा को अपने माता के पास ही छोड़ दिया गया था। इस वजह से भी करिश्मा परेशान थी। पुलिस को दिए गए बयान के अनुसार 23 दिसंबर को करिश्मा अपने कमरे में बैठकर रो रही थी, तभी सास ससुर ने उसे बुरा भला कहा। कुछ समय बाद प्राची और राहुल भी घर पहुंच गए। सभी ने उसे दहेज नहीं मिलने को लेकर बातें सुनाई। करिश्मा उदास होकर अपने बेडरूम की गैलरी में खड़ी थी। इसी दौरान भीमराव चाय देने के बहाने रूम में आए, उसे गैलरी से नीचे धकेल दिया। पड़ोसियों ने करिश्मा को अस्पताल पहुंचाया। 2 दिन के उपचार के बाद वह बयान देने की स्थिति में आई। इसके बाद पुलिस ने ससुराल वालों पर मामला दर्ज किया। घटना के बाद तामगाड़गे परिवार फ्लैट से गायब हो गए थे। पुलिस के अनुसार इस प्रकरण में करिश्मा के ससुर और अन्य रिश्तेदारों को कोर्ट से गिरफ्तारी पूर्व जमानत मिल चुकी है। त्योहारी सीजन के बाद कोरोना की तीसरी लहर के मद्देनजर प्रशासन ने एक बार फिर सावधानी के तौर पर युद्ध स्तर पर तैयारी शुरू कर दी है। ऐसे में वैक्सीन की दोनों डोज के लिए सभी स्तरों पर गति बढ़ा दी गई है ताकि अधिक से अधिक लोगों को मुक्त परिसंचरण की अनुमति मिल जाए। कुछ जगहों पर पहले डोज की जरूरत है। महानगर पालिका आयुक्त ने मंगलवार से ब्रेक the chain अभियान के तहत यह आदेश जारी किया। आदेश के अनुसार विभिन्न प्रतिष्ठानों में काम करने वाले कर्मचारियों और वहां आने वाले सभी नागरिकों को बचाव के उपाय करने होंगे। सभी जगहों पर आकस्मिक जांच की जाएगी। यदि कोई गड़बड़ी पाई जाती है तो उसके खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई भी होगी।
आदेश के अनुसार धार्मिक स्थलों पर काम करने वाले सभी प्रबंधन और कर्मचारियों के अलावा प्रवेश करने वाले नागरिकों को भी कोविड निवारक टीकाकरण की दो खुराकें पूरी करनी होगी। प्रवेश द्वार पर टीकाकरण प्रमाण पत्र और फोटो पहचान पत्र प्रदर्शित करना आवश्यक होगा। सामाजिक आयोजनों, सभाओं, सम्मेलनों, धार्मिक जुलूसों, त्योहारों में भाग लेने वाले नागरिकों को भी टीकाकरण के दोनों चरण पूरे करने होंगे। सरकारी, अर्ध सरकारी और निजी कार्यालयों, समान संगठनों में काम करने वाले कर्मचारियों, अधिकारियों, 18 वर्ष से अधिक आयु के सभी आगंतुकों, काम करने वालों सभी लोगों को दो या कम से कम पहली खुराक लेनी आवश्यक होगी। सरकारी, अर्ध सरकारी और निजी स्वास्थ्य संस्थानों में काम करने वालों को वैक्सीन के दोनों डोज जरूरी होंगे। वहीं भवन और अन्य निर्माण क्षेत्रों में काम करने वाले श्रमिकों के लिए कम से कम एक डोज अनिवार्य कर दिया गया है। आदेश के अनुसार फोटोयुक्त पहचान पत्र के साथ टीकाकरण प्रमाण पत्र दिखाना होगा। 18 साल से कम उम्र के लड़के और लड़कियों को अपनी उम्र का उचित प्रमाण दिखाना होगा। विशेष रूप से Nagpur महानगर पालिका द्वारा औचक निरीक्षण किया जाएगा। आदेश में कहा गया है कि यदि कोई अनियमितता पाई जाती है तो दंडात्मक कार्रवाई भी की जाएगी। विदर्भ के पहले ग्रैंड मास्टर रौनक साधवानी को FIDE grand Swiss chess tournament में शानदार प्रदर्शन का फायदा मिला, जिससे वह अंडर 16 आयु वर्ग में विश्व के नंबर वन खिलाड़ी बन गए हैं। वर्ल्ड चेस फेडरेशन फिडे और चेस डॉट कॉम के संयुक्त तत्वावधान के टूर्नामेंट का आयोजन रीगा लातविया में किया गया। रविवार को समाप्त हुए टूर्नामेंट में रौनक ने दुनिया के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ियों के साथ प्रतिस्पर्धा की। उनकी वर्तमान लाइव रेटिंग 2616 है, जिसकी बदौलत वह अंडर 16 आयु वर्ग के विश्व रैंकिंग में पहले स्थान पर पहुंच गए हैं। स्विस चेस टूर्नामेंट में दुनिया के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ियों के खिलाफ प्रतिस्पर्धा करने के लिए रौनक को फिडे से वाइल्ड कार्ड एंट्री मिली थी। Nagpur के खिलाड़ी ने अपने से उच्च रैंकिंग के खिलाड़ियों के विरुद्ध खेलते हुए 11 राउंड में कुल 5.5 पॉइंट्स बनाए, जिसमें तीन जीत, तीन हार और पांच ड्रॉ का समावेश है। उन्होंने 2656 के हुपिंग रेटिंग परफॉर्मेंस के साथ प्रदर्शन किया और प्लस सेवन ईएलओ रेटिंग अंक प्राप्त किए। 2019 में आइल ऑफ मैन यूके में इसी टूर्नामेंट में रौनक ने ग्रैंड मास्टर की उपाधि हासिल की और 2021 में उन्होंने अंडर 16 में विश्व के नंबर वन चेस खिलाड़ी बनने का गौरव प्राप्त किया। इस उपलब्धि पर रौनक ने कहा कि मैं बहुत खुश हूं कि मुझे दुनिया के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ियों के खिलाफ प्रतिस्पर्धा करने का मौका मिला। यह टूर्नामेंट बहुत मुश्किल था। मैंने शतरंज की बिसात पर बहुत जटिल लड़ाई लड़ी, जो प्रतिदिन पाँच से छह घंटे चलती थी। मैं अपने प्रदर्शन से काफी खुश हूँ। इस टूर्नामेंट में खेलने से मुझे बहुत विश्वास और आत्मविश्वास भी मिला है। कुल मिलाकर मेरे लिए एक संतोषजनक इवेंट रहा, जिसमें मुझे कई सबक और अद्भुत अनुभव भी मिले। अंडर 16 में दुनिया का नंबर वन खिलाड़ी होना कुछ समय के लिए अच्छा लगता है, लेकिन यह काफी नहीं है। कुछ ज्यादा पाने की चाहत मुझे हमेशा और अधिक मेहनत करने के लिए प्रेरित करता है।
पिछले तीन दिनों से सोशल मीडिया पर एक वीडियो जमकर वायरल हो रहा था। एक युवक अपने साथी की मदद से कुत्ते की पूंछ पर पटाखे बांधकर जला रहा था। पशु प्रेमियों ने इसकी जमकर निंदा की। ऐसे में वीडियो देख पशु प्रेमी ने कोराड़ी पुलिस से शिकायत की। जांच करने पर निर्दयी युवक का पता चल गया और उसे हवालात की सैर करवाई गई। पुलिस ने नशेमैन सोसाइटी शक्तिनगर निवासी आशीष विनायक कोल्हे की शिकायत पर मामला दर्ज किया है। आशीष पीपल्स फॉर एनिमल नामक संगठन के सदस्य हैं। पकड़ा गया युवक स्मृति नगर निवासी जीवन अजय बारई बताया गया। दो दिन पहले आशीष अपने मोबाइल पर सोशल मीडिया के वीडियो देख रहा था। एक वीडियो में युवक कुत्ते की पूंछ पर धागे से पटाखों की लड़ी बांधकर जलाता दिखाई दिया। पशु प्रेमी आशीष को उस वीडियो ने विचलित कर दिया। सोशल मीडिया के जरिए ही आशीष ने उसकी जानकारी इकट्ठा की। कोराड़ी पुलिस से शिकायत की गई। इंस्पेक्टर कृष्णा शिंदे ने तुरंत मामला दर्ज कर अपनी टीम को जांच के आदेश दिए। सोशल मीडिया अकाउंट के जरिए पुलिस स्मृति नगर में रहने वाले जीवन के घर जा पहुंची। पूछताछ में उसने बताया कि अपने ही पालतू श्वान की पूंछ पर उसने पटाखे बांधकर जलाए थे। पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया। प्रकरण की जांच एएसआई राजकुमार श्रीखंडे कर रहे हैं।
तो सुबह के प्राइम टाइम न्यूज में अभी इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।